वर्णानाम अर्थसंघानाम रसानां छंदसामपि मंगलानां च कर्तारौ वंदे वाणी विनायकौ। नमामि सद्गुरुं शांतं सच्चिदानंद विग्रहं पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशम आळंदी वल्लभम। प्रपन्न पारिजाताय तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। माधुर्यरसकल्लोलां शिवशक्त्यैकरूपिणीम् अमृतानुभवार्थाय वंदे ज्ञानेशनंदिनीं। यस्य वेदमयी वाणी यस्य देवमयी तनुः यस्य ब्रह्ममयी दृष्टिः स गुरुः पातु मां सदा। आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। मेरी छोटी सी बात तो मैं आप सबके सामने रखने वाला ही हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक प्रश्न पूछने वाला हूं। प्रश्न ये, अभी हमने अयोध्या में भगवान श्री राम की जब प्रतिष्ठा हुई उस समय जो तप हमारे माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने किया, वो तप वस्तुतः हमने उन्हें तीन दिन का उपवास करने के लिए कहा था। उन्होंने ग्यारह दिन केवल नारियल का पानी पी करके और उपवास किया। ताली बजाने वाले सावधान। मुझे आपसे एक प्रश्न पूछना है, ऐसा ही एक छोटा सा तप आप लोग कर सकते हैं कि नहीं? छोटा सा एक, एक घंटे के उपवास का कितने लोग एक घंटा अधिक रुकने के लिए तैयार है? बोलिए। एक घंटा विलंब से भोजन करना पड़ेगा, लेकिन आज आपको स्वयं को थोड़ा कसना है, देखना है कि मैं थोड़ा और भी एक घंटा बैठ करके इस कार्यक्रम के पश्चात जो कथा आरंभ होने वाली है, कथा केवल एक घंटा होने वाली है। पूज्य महाराज श्री दवा लेने के लिए गए हैं, वो दवा लेकर के आएंगे तुरंत व्यासपीठ के ऊपर अपनी सप्तम दिवसीय कथा पूर्णता की ओर जाकर के और उसकी सांगता होगी।
म्हणून सर्वांनी या ठिकाणी श-, बसून राहावं, शांतपणे एक तास आणखी कथेचा आनंद घ्यावा। और पूरे कार्यक्रम की समाप्ति, पूरे कार्यक्रम की समाप्ति कथा की आरती के साथ होगी। तब तक ये ऐसा चलता रहेगा। आप लोगों को ये ध्यान में रहे, इसलिए मैं ये बात पहले बोला। गत आठ दिनों से मैं देख रहा हूं भिन्न भिन्न स्थानों से भिन्न भिन्न महापुरुष पधार करके यहाँ पर मुझे शुभकामनाएं प्रदान कर रहे हैं। ज्येष्ठ मंडली मुझे आशीर्वाद प्रदान कर रही है और आप सबके नेत्रों में मैं देख रहा हूं, आप सब लोग नेत्रों के प्यालों से मुझे प्यार प्रदान कर रहे हैं। मुझे पता है मैं आप लोगों से मिल नहीं पाया, मुझे पता है धूप में खड़े खड़े भी आप लोग मेरे पास पहुंचने का प्रयास करते रहे, लेकिन मैं समय निकाल नहीं पाया। कभी मुझे किसी काम के लिए उठना पड़ता था, दौड़ना पड़ता था, और वह करना मेरी नियति, मेरा इस समय का कर्तव्य भी था। क्योंकि यह कार्यक्रम जो हो गया, इसके कितने पहलू हो गए। जब पचहत्तरवें वर्ष के पूर्णता का कोई उत्सव होना चाहिए, इस प्रकार की बात मेरे सामने आई, तो मैंने कहा कि ठीक है, आप लोगों को चाहिए तो करो, लेकिन उसमें मुझे केवल दो बातें चाहिए। एक तो मैं आलंदी की भूमि में बैठ करके, क्योंकि मैं सारे संसार में आलंदी की भूमि को अति विशिष्ट और श्रेष्ठ ही मानता हूं। श्रीनाथे जानकी नाथे न मे भेदोस्ति किंचन, तथापि मम सर्वस्वम रामो राजीव लोचनः। ऐसा जैसे हमारे संत कहते हैं कि हमें भेदभाव नहीं है, फिर भी हमारा प्यार यहाँ पर है। भारत का एक एक कण अति पवित्र है, मुझे उसमें भेदभाव नहीं है, फिर भी मेरा मन तो आलंदी में ही रमता है, अन्यत्र नहीं रमता है। ये मेरे मन की स्थिति है, बहुत पहले से है। तो मैंने इतना ही कहा कि मुझे आलंदी में बैठा करके हमारे पूज्य संत राजेंद्र दास जी महाराज की कथा सुना दो। श्रीमद् भागवत की कथा ये सर्वोच्च ग्रंथ है, ये स्थान सर्वोच्च है। इसलिए मैंने कहा ये दो काम मुझे करने हैं। और तीसरा एक काम मैंने कहा जो मेरी बहुत दिनों की अभीप्सा थी, मैंने कहा इस शरीर के ऊपर आप अमृत महोत्सव करेंगे का क्या मतलब है? एक भारी वस्त्र पहनाएंगे, उसके ऊपर और भारी होगा कुछ तो भी, कुछ सोने का भी हो सकता है, और कुछ मस्तक पर पहनाएंगे, कुछ सम्मान पत्र देंगे, कुछ मालाएं गले में डालेंगे, फूलों की वृष्टि करेंगे, जय जयकार करेंगे। मैंने सीधे कह दिया, इसमें से एक भी बात में मुझे रत्ती भर रस नहीं रहा है, ये सारी बातें मेरे लिए गतार्थ है। इस शरीर की क्या महत्ता है? धूल में मिलने वाले, कभी न कभी धूल में मिलने वाले इस देह को वो कब जन्मा और कब जाएगा, वेदांत की दृष्टि से इसका कोई महत्व नहीं है। लेकिन मुझे एक बात चाहिए। मैंने मेरे कार्यकर्ता साथियों से कहा, मुझे एक बात चाहिए, आप यदि वास्तव में मेरे भीतर प्रसन्नता लाना चाहते हैं तो आप एक काम कीजिएगा। हमारे देश में अनेक लोग ऐसे हैं जिन्होंने पूरा जीवन धर्म के लिए, संस्कृति के लिए, राष्ट्र के लिए खपा दिया, पूरा जीवन केवल सेवा करते रहे, कभी प्रसिद्धि के आलोक में आए नहीं। और ऐसे लोग बहुत सारे हैं, मुझे पता है। मैंने कहा ऐसे 75 लोगों को चुनिए, उनका पूजन कीजिए और उनके नेत्रों में जो आनंद प्रसन्नता आएगी वो मेरा सच्चा पोषण है। उनकी प्रसन्नता ये मेरा सच्चा पोषण है। आज भी हमारा देश ऐसे त्यागी तपस्वियों से विहीन नहीं है। हमारी अंजलि बहन जब एक ऐसे वृद्ध समाज सेवक के पास मिलने के लिए गई तो उसने कहा, आपको जो मानपत्र देना है, हमने सबको मानपत्र भी दिया, अलग-अलग सबका दिया, उस पर उनके चित्र छापे और ये करते रहे। तो अंजलि ने कहा कि आपका मानपित, मानचित्र, अ, आपका चित्र चाहिए मानपत्र के लिए। अंजलि ने फोटो ली उनकी। 80 वर्ष के उस बुजुर्ग समाज सेवक ने कहा, ये मेरे जीवन की पहली फोटो है, आज तक मेरी कोई फोटो नहीं है। They are unknown people, they are unhonored, unsung. अच्छा, मैं उनको यहां पर बुला करके उनका सम्मान करूं, इससे भी उनको क्या होना है, इसकी उनको अपेक्षा नहीं होती है। पूरा जीवन उन्होंने इसी में बिता दिया।
लेकिन उनको अपेक्षा हो चाहे न हो, कृतज्ञता ज्ञापन करना ये हमारा धर्म है। पूरे समाज के प्रतिनिधि के रूप में हम उनके कृतज्ञ हैं, ये एक बार उनको दिखाना चाहिए कि you are recognised, you are important people. मैंने कहा विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाले ऐसे 75 लोगों को चुनेंगे, उनका सम्मान यहां पर बुला करके करेंगे। और मैंने तो निश्चय कर लिया, पहले ही दिन जब मैंने देखा कि ये कितना पवित्र कार्य है, तो मैंने कहा अब प्रति जन्म दिवस पर मैं कम से कम 5 ऐसे लोगों का सम्मान करके ही जन्मदिन मनाऊंगा, मिनिमम 5। समाज कृतज्ञ नहीं होना चाहिए, समाज कृतज्ञ होना चाहिए। कितने कितने लोगों ने कितना कितना कर दिया। अरे राम जी का मंदिर हम आज खड़ा पाते हैं, भगवान श्री रामलला की उस दिव्य आलोकमयी प्रतिमा को, उस विग्रह को देख करके कितने आह्लादित होते हैं हम। वह भव्य मंदिर और वह दिव्य प्रतिमा एक अद्भुत संगम हो गया। लेकिन ये सब करते समय ये भी हम भूलते नहीं हैं कि हमारे अनेक बलिदानियों की शव के ऊपर, उनकी समाधि के ऊपर ये मंदिर निर्माण हुआ है। कितने ही लोगों ने अपने प्राण त्याग दिए। 500 वर्षों में 3 लाख से अधिक लोगों ने वहां पर प्राणार्पण किया। कार सेवकों के ऊपर चली हुई लाठी और गोली तो आप लोगों ने और मैंने भी देखी है। मंदिर में चढ़ते समय पहला प्रणाम सीढ़ी को जो किया जाता है, वो प्रणाम उन पत्थरों के लिए कृतज्ञता का प्रणाम होता है जो भूमि के नीचे गड़ गए और जिन्होंने अपने को छिपा लिया ताकि मंदिर खड़ा रहे। तेरा वैभव अमर रहे मां, हम दिन चार रहे न रहे, तेरा वैभव अमर रहे। ये भारत माता मुस्कुराती रहनी चाहिए और ये भारत माता मुस्कुराती रहनी चाहिए। इसका अर्थ केवल विकास नहीं है, सड़कें नहीं है, इसका अर्थ वेद बचने चाहिए, गीता बचनी चाहिए, रामायण बचनी चाहिए, महाभारत बचना चाहिए। बिना वेदम, बिना गीताम, बिना रामायणीम कथाम, बिना कविम कालिदासम, भारतम भारतम नहीं। उस भारत को उसी प्रकार सजीव रखने के लिए, चैतन्यमय रखने के लिए जिन लोगों ने अपना जीवन लगा दिया, उनकी वंदना, उनकी वंदना। अब उसके साथ साथ बहुत सारे और भी, मैंने तो इतना ही कहा था, ऐसे 75 लोगों को चुनिए, उनको आदर से बुलाएंगे, उनका पूजन करेंगे, मुझे उससे आह्लाद और मुझे संतोष मिलेगा। लेकिन
आप लोगों ने त्रिपुरा सुंदरी के लिए
ये, ये बोलना है,
नहीं नहीं उनको दिखाने का जनता को।
मैं दिखाऊं?
हाँ दिखाइए। और ये भी बालराम का ये भी बताइए। हाँ, ठीक है। हाँ
हम दिखाना नहीं चाहते थे, लेकिन महाराज, लेकिन महाराज ने मुझे मजबूर कर दिया।
भक्तों को पता होना चाहिए।
भगवती त्रिपुर सुंदरी माता की सेवा के लिए, कांची पीठ में त्रिपुर सुंदरी माता की सेवा के लिए यह कंठा अर्पण किया जा रहा है।
हाँ उस दिन का हाँ।
यह अद्भुत बना है।
ये उस दिन का वो भी बताइए, एकादशी का दिन में का जो है राम जी का।
अब यह, ये कंठा अर्पण करने की बात क्यों मुझे सूझी? अब एक एक अलग बातें हैं। लोग ऐसा कहते रहे कि अयोध्या के राम मंदिर में शंकराचार्यों का योगदान क्या है, शंकराचार्य वहां पर गए नहीं, अधिक अधिक अनजान लोग ऐसे बोलते रहे। मैं बतलाना चाहता हूं कि हमारे पूज्य शंकराचार्य जी महाराज ने 21 तारीख को वहां पर पहुंच करके प्रतिष्ठा का सारा महत्वपूर्ण विधि पूर्ण कर लिया था। जो तत्वन्यास आदि आदि सारे न्यास हैं, वे सारे न्यास पूर्ण हो गए थे। रामलला का नामकरण भी हो गया था, उनके कान में मंत्र देना होता है वो भी दे दिया गया था। ये सारा विधान पूज्य महाराज ने आकर के पूर्ण किया, विधि पूर्वक पूर्ण किया। अनेक बार लोगों को ऐसे लगता रहता है चार पीठ चार पीठ। एक बात का भ्रम आप लोगों के मन में से मैं निकालना चाहता हूं। भगवान आदि शंकराचार्य महाराज ने चार पीठ निर्माण किए, चार पीठ अपने शिष्यों के लिए निर्माण किए और भगवान शंकराचार्य स्वयं कांची में रहे, इसलिए कांची पीठ ये शंकराचार्य जी का मूल पीठ है, मूल पीठ है। बाकी पीठ शिष्यों के लिए रहे, ये उनका गुरु जी का पीठ है और वहां की ये परंपरा है। इसलिए महाराज क्या, इसलिए सारे प्रलोभनों को टाल करके भी मुझे कांची महाराज से जब अनुग्रह दीक्षा मिलेगी तब मैं दीक्षा लूंगा, यही बात सोच करके रहा था। तो हो क्या गया, घटना इस प्रकार की थी। महाराज को हमने बुलाया था। उस दिन प्रातःकाल महाराज भाग्यनगर में, म्हणजे तुमच्या भाषेत हैदराबाद, पण आता हैदराबाद नाही, भाग्यनगर, औरंगाबाद नाही, कुठलं नगर? हाँ, छत्रपति संभाजी नगर। तर त्या प्रकारे भाग्यनगर से महाराज को 3 घंटे के लिए आना था, क्योंकि वो पूजा छोड़ नहीं सकते थे। उस दिन प्रातःकाल की पूजा करते समय महाराज त्रिपुर सुंदरी को जब ये आभूषण चढ़ा रहे थे, ऐसा का ऐसा जो रोज पूजा में उनके चढ़ता है, उनको ऐसे लगा कि माँ कह रही है ये रामलला के लिए भेज दो, ये रामलला के लिए भेज दो। ये अमूल्य, अब ये बोलना नहीं चाहिए, इसका मूल्य कम से कम 12 लाख से अधिक है, ध्यान रखना। ये बोलने की बात नहीं थी, लेकिन मैं महाराज का मन एकदम चला और महाराज ने वे सारे आभूषण निकाल लिए, एक नहीं, और सारे आभूषण महाराज ने भगवान श्री रामलला की जब प्रतिष्ठा की, भगवान रामलला को अर्पण कर दिए। और ये कहा कि मुझे ऐसा बार-बार लगा कि माँ कह रही है राम जी के पास पहुंचाओ, ये सब राम जी को मेरी ओर से दो।
उस प्रकार का
हाँ, हाथ के कंगन भी थे और गले की, अ, मस्तक की माला भी थी, सुवर्ण का यज्ञोपवीत, चांदी का, रजत का यज्ञोपवीत आदि का आदि बहुत सारा था। तो मूल बात, जब ये सब हमने देखा तो पता चलने पर हमने सोचा कि नहीं, माँ ने जब ऐसा आभूषण भेजा है और मैं राम जी का कोषाध्यक्ष हूं, तो बेटे की ओर से भी माँ की कुछ सेवा होनी चाहिए। ये सब हो गया। तो मूल बात इतनी है कि इस प्रकार के इस मूल आयोजन का विस्तार होता गया। फिर इसमें 81 कुंडों का यज्ञ भी होना चाहिए, 20 उत्तमोत्तम वेद व्याख्याताओं को बुला करके वेद शास्त्र का चिंतन भी होना चाहिए। फिर हमारे सारे वारकरी साधकों का पूजन भी होना चाहिए। फिर महाराष्ट्र के संतों के प्रवचन कीर्तन भी होने चाहिए। कीर्तन के बिना यहाँ क्या आनंद है। तो हमारे परम सम्माननीय बंडा तात्या जी बैठे हैं, आपको क्या बताऊं उनका प्रेम, वे अत्यंत अस्वस्थ है, उनके लिए चलना भी बड़ा कठिन होता है। ऐसी स्थिति में उन्होंने केवल मेरे प्रेम के लिए स्वयं आकर के 1.5 घंटा कीर्तन किया।
जैसे गला ठीक न होने पर भी बालकृष्ण जी महाराज बोलते रहे। अरे मैं सोच रहा था काय को बोलते हैं, अब चुप बैठो ना, गला दुखेगा ज्यादा, लेकिन वो तो बोलते ही रहे। उसी प्रकार बंडा तात्या ने भी किया। और पूज्य स्वामी रामदेव जी महाराज की भाषा में बंडा तात्या की टांग खींचने के लिए हरिद्वार ले जा रहे हैं, और मेरी भाषा में उनके पगों को स्वस्थ करने के लिए ले जा रहे हैं। पकड़ लोगों की पकड़ भाषा होती है। तो फिर ये सारा विस्तार होता चला गया और फिर अपने आप ही लगा कि सबको बुलाना चाहिए। मैं आपको एक बात बताता हूं, जिन जिन संतों से मैंने कहा कि आप पधारिए, एक ने भी इनकार नहीं किया। उल्टे स्वयं चला करके मुझे कुछ लोगों ने पूछा कि हमें क्यों नहीं बुलाया। हमें आलोक कुमार जी ने कहा कि हमसे कहा कि अरे मुझे क्यों बुलाया नहीं आपने। मुरलीधर जी महाराज, मुरलीधर जी महाराज ने मुझे कहा मुझे क्यों नहीं बुलाया। मैं क्यों महाराज बुलाने की आवश्यकता क्या, आप आ, आ जाइए। आ गए। ये प्रेम, महात्माओं के आशीर्वादों का ये प्रेम, स्नेहीजनों की शुभकामनाओं का प्रेम, आप सबके भीतर का निश्चल आपके नेत्रों से अभिव्यक्त होने वाला प्रेम मैं अनुभव कर रहा हूं कि गत आठ दिनों से मैं भगवान ज्ञानेश्वर महाराज के अंक पर इस प्रेम के सागर में डूबता उतरता जा रहा हूं। केवल प्रेम ही प्रेम अनुभव कर रहा हूं। मुख्य बात मुझे एक और कहनी है, ये सारा काम करने के लिए छह सौ कार्यकर्ता पूरे देश से आए, ईशान्य भारत से आए, आसाम से, आसाम के और आसाम से आए, त्रिपुरा से आए, नागालैंड से आए, सब जगह से आए, अमेरिका से आए, यूएई से आए, लंदन से आए। यहाँ का सारा काम गीता परिवार में ऑनलाइन फ्रेंडशिप निर्माण होकर के जिन कार्यकर्ताओं के साथ परिचय हो गया, वे स्वयं स्वेच्छा से सेवा करने के लिए यहाँ पर आए। उनको ऐसे लगा कि हमारे गीता की शिक्षा इसी में सार्थक होगी। अब इनके कैसे आभार अभिव्यक्त करना बोलो। अच्छा, दूसरी बात ऐसी है, जहां जहां पता चला वे सभी के सभी लोग भी आए। अपनी त्रुटियां भी कहनी चाहिए मित्रों, मुझे बड़ा बुरा लगता है ये कहते समय, देखो राम मंदिर का काम बड़ा अच्छा हुआ, लेकिन फिर भी पहले दिन दर्शन में जो भगदड़ मची वो मुझे अच्छी नहीं लगी। और मैंने इसलिए मीडिया के हर चैनल पर क्षमा याचना की, हर चैनल पर।
दूसरे दिन से सारी व्यवस्था ठीक हो गई, लेकिन पहले दिन तो हो गया, वो टल भी सकता था, नहीं टला। उसी प्रकार इस कार्यक्रम में मैं एक बात कहने वाला हूं। प्रोटोकॉल्स के कारण और अन्य सारी अनेक व्यवस्थाओं के और व्यवधान के कारण हमारे अनेक महत्वपूर्ण लोगों को भी पीछे बैठना पड़ा, उन्हें आगे आने नहीं दिया गया, उनको पासेस नहीं मिले और इस प्रकार की अव्यवस्था हो गई। कार्यकर्ताओं ने उसको सुधारने का बहुत प्रयास किया तो लगभग 90% वो सुधर भी गई दो दिनों में, लेकिन कुछ कुछ रह भी गई। यदि इस भूमि में आकर के आपको कोई असुविधा सहनी पड़ी हो तो कृपा करके उसका किसी प्रकार का रोष अपने अंतःकरण में मत रखना। उन सारी भूलों के लिए मुझे क्षमा कर देना। मेरा विश्वास है आप सब लोग उदार अंतःकरण के लोग हैं। ज्ञानेश्वर महाराज को माउली कहते हैं, देवो भूत्वा देवम यजेत। जब माउली के पास जाकर के आराधना करनी है तो हमारा भी अंतःकरण माउली के समान कुछ विस्तारित होना चाहिए। अपने अंतःकरण को विस्तारित करके मित्रों इन सारी बातों को क्षमा कर दो, नहीं भूल जाओ। भगवान श्री राम की विशेषता थी, वे स्वयं भूल जाते थे। वाल्मीकि रामायण में उनका वर्णन आया है। लोगों के द्वारा किए जाने वाले अपकारों को भगवान क्षमा नहीं करते थे, भूल ही जाते थे। Forgetting is much better than forgiving. न स्मरत्यपकाराणाम, न स्मरत्यपकाराणाम शतान्यपि, हाँ, शतान्यप्यात्मवत्तया, न स्मरत्यपकाराणाम शतान्यप्यात्मवत्तया, आत्मवत मान करके यही हम लोगों को करना चाहिए। और ये इसलिए नहीं करना चाहिए, मैं आपसे ये बताऊंगा, जहां जहां भी कोई भी इस प्रकार का आयोजन करेगा वहां वहां पर होने वाली सारी भूलों के लिए आप लोग सिद्ध होकर के जाना, उनको पी जाना, लेकिन अपने संगठन को बढ़ाने के लिए एकत्रित होते रहना, एकत्रित आते रहना, संघ शक्ति का उदय उसमें से होता है। यही तो तप है। और इसीलिए इस प्रकार का तप हमारे जीवन का आलंबन बन जाए। किस लिए ये सारा किया? एक ही बात है मित्रों, अंतःकरण में एक ही आकांक्षा है।
समीप काल में आलंदी में इतना बड़ा।
आयोजन अभी सांस्कृतिक का।
इसके पहले नहीं हुआ।
हाँ, इतना संत आना, अखिल भारत का।
महाराज कहते हैं आलंदी में इस प्रकार का इतने संतों के आकर का कोई आयोजन हुआ? मैंने कहा सभी संतों के आगमन का तो अखिल भारतीय ऐसा कुछ आयोजन नहीं हुआ। ज्ञानेश्वर महाराज को करवाना था, करवा लिया। ये सब हम केवल हमारे देश का वातावरण बदलने के लिए कर रहे हैं। अनेक प्रकार के झंझावातों को झेलते झेलते हमारे, हमारा देश, हमारी भारत माता आज कुछ अनुकूलता का अनुभव कर रही है। देश बदल रहा है और बदलते हुए देश में हम लोग स्वस्थ होकर के न बैठे, इस कालचक्र की गति का लाभ पूरा उठाना है तो आपको हमारे संस्कार, हमारा धर्म, हमारी संस्कृति, इन सबको संगठित करना पड़ेगा और सक्रिय रह करके, संगठित होकर के हम लोगों को निरंतर आगे बढ़ने का व्रत चलाना पड़ेगा। भारत उससे बचेगा, नहीं तो नहीं बचेगा। बचने की अब आशा निर्माण हो गई। कुछ वर्षों पहले तो लग रहा था कि अब इस देश का भवितव्य अंधकारमय है, अब निश्चित रूप से लगता है कि देश का भविष्य उज्जवल है, अंधकारमय नहीं है। ये देश फिर से उठने वाला है। किसी भी संत के द्वारा किए गए ऐसे आयोजनों का उपयोग उसी के लिए होना है। सबकी मिलकर के समय एकत्रित शक्ति ही इस राष्ट्र को उठाने वाली है। और मित्रों, बस अंतिम वाक्य बोलता हूं, इस राष्ट्र को उठाने में ही हमारे जीवन की सार्थकता है। मराठीतलं एक वाक्य मी लहानपणी ऐकत होतो, स्वतःसाठी जगलास तर मेलास, दुसऱ्यासाठी मेलास तरी जगलास। मैं इसको एक दूसरी भाषा में कहता हूं, स्वयं के लिए जिएंगे तो भी मृत्यु के समान है, और देश के लिए मर भी जाएंगे तो भी जीवन के समान है, वह मृत्युंजय जीवन होता है। शरीर तो जाना ही। एकांत विध्वंसिषु मद विधानाम पिंडेष्वनास्था खलु भौतिकेषु। इसलिए इस पिंड की महत्ता नहीं है, जीवन मूल्यों की महत्ता है। हमारा राष्ट्र जीवन मूल्यों पर आधारित है और इसलिए मैं रोज एक पंक्ति गुनगुनाता हूं, आप भी उसी पंक्ति को गुनगुनाते हुए यहां से जाएंगे। मैं रहूं या ना रहूं, मैं रहूं या ना रहूं, भारतीय रहना चाहिए, भारतीय रहना चाहिए। देश से है प्रेम तो, देश से है प्रेम तो हर पल ये कहना चाहिए, देश से है प्रेम तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारतीय रहना चाहिए, भारतीय रहना चाहिए, भारतीय रहना चाहिए। भारत माता की,
ये नहीं, वो गुरु स्तुति के साथ वो पूरा अपने गुरु स्तुति जो किया।
धन्य हुए हम, आ गए सब।